Hello dear students, welcome back to our channel GYAN LAB। आज के सेशन में हम आपका जो plant water relation वाला चैप्टर है, महाराष्ट्र सिलेबस के हिसाब से जो Biology की टेक्स्ट बुक का सिक्स्थ चैप्टर है, उसका सेकंड सेशन हम कंटिन्यू करेंगे। हमने फर्स्ट सेशन में वाटर की बेसिक properties के बारे में पढ़ा कि वाटर को यूनिवर्सल सॉल्वेंट क्यों बोला जाता है और वाटर प्लांट के लिए बायोलॉजिकली क्यों इंपॉर्टेंट है। तो हमने कुछ इंपॉर्टेंट properties पढ़ी थी वाटर की, जैसे हाई हीट ऑफ स्पेसिफिसिटी या high specific heat, high heat of vaporisation, high heat of fusion और थर्मल बफर। वाटर के ये कुछ properties पढ़ने के बाद हमने वाटर के और कुछ एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स देखे थे, जैसे अधेसिव फोर्स और कोहेसिव फोर्स, मतलब वाटर का अधेसिव और कोहेसिव फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होता है, सरफेस टेंशन कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है वाटर में, इस वजह से वो किसी भी छोटी सी जगह पे अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। तो इतने सारे कैरेक्टरिस्टिक्स और इतनी सारी properties देखने के बाद हमको ये सेटिस्फैक्शन हो गया था कि वाटर क्यों इंपॉर्टेंट है प्लांट के लिए, या वाटर कैसे ज़्यादा से ज़्यादा हमारे प्लांट को अवेलेबिलिटी करके, मतलब वाटर के थ्रू कैसे हमारा प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा हमको फूड अवेलेबल करके दे सकता है। तो अभी आज के सेशन में हम पढ़ने जा रहे हैं आगे के कुछ टॉपिक्स, जैसे कि water absorbing organ यानी कि रूट, और कौन सा वाटर अवेलेबल होता है रूट को अब्जॉर्ब करने के लिए, वो टॉपिक। तो 6.2 और 6.3 जो इस सिलेबस का जो इतना सा ही पार्ट है, मतलब 6.1 हमने फर्स्ट सेशन में कंटिन्यू किया, कंप्लीट किया, 6.2 और 6.3 ये दो टॉपिक्स हम आज के सेशन में कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। और जो बच्चे महाराष्ट्र का 2020 2021 वाला बोर्ड एग्जाम देंगे, मतलब 2021 में जो बच्चे बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए सिर्फ यही तीन टॉपिक्स पढ़ना है। अब तक तो यही गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है, आगे का सिलेबस ओमिट कर दिया गया है, तो उनके हिसाब से चलते हैं और आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। अब तक अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाइए GYAN LAB चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बटन पर क्लिक कर दीजिए ताकि आपको अपडेटेड नोटिफिकेशंस मिलते रहें, और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर इंट्रोडक्शन लिखा है। क्या इंट्रोडक्शन लिखा है हमने? Water absorbing organ. अब हमने लास्ट सेशन में हमारा पहला क्वेश्चन था, which are the different parts of the plant body. Plant body के अलग-अलग पार्ट्स कौन से होते हैं? तो हम नीचे से ऊपर जाएं अगर, तो रूट, फिर स्टेम, फिर लीफ, ये तीन मेन पार्ट्स हमने पढ़े थे। रूट का काम क्या होता है? वाटर और मिनरल अब्जॉर्ब करना। तो आज हम water absorbing organ के बारे में पढ़ रहे हैं, मतलब प्लांट में एग्जैक्टली कौन सा ऑर्गन water absorb करने में हेल्प करता है, फूड एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है, उसके बारे में पढ़ेंगे। सो water absorbing organ कौन सा है? रूट। देखो आपका फर्स्ट पॉइंट ही आपके क्वेश्चन का आंसर है। Root is the main organ of water and mineral absorption. अगर हम पूरे प्लांट की बात करें या ट्रीज की बात करें तो सबसे ज़्यादा water absorption का काम कौन सा पार्ट करता है प्लांट का? रूट। किसके ऊपर वाटर एब्जॉर्ब करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है? रूट के ऊपर। So it is the main organ of water and mineral absorption. In terrestrial plants, अगर हम टेरेस्ट्रियल प्लांट्स की बात करें, देखो टेरेस्ट्रियल प्लांट्स मतलब कौन से प्लांट्स होते हैं? जो लैंड पर ग्रो होते हैं।
जो प्लांट्स समुंदर में या नदी के नीचे ग्रो होते हैं, मतलब जो प्लांट्स पानी में ग्रो होते हैं उनको अक्वेटिक प्लांट्स बोलते हैं। और कुछ प्लांट्स एम्फीबियन होते हैं, मतलब एम्फीबियस प्लांट्स होते हैं, मतलब जो लैंड पर भी ग्रो होते हैं और वाटर में भी देखे जाते हैं। सो, जो प्लांट्स स्पेसिफिकली लैंड पर ग्रो होते हैं, मिट्टी में ग्रो होते हैं, उनको हम बोलते हैं terrestrial plants. So in terrestrial plants roots absorb water in the form of liquid from the soil. तो अगर मैं टेरेस्ट्रियल प्लांट्स की बात करूं, मतलब जो प्लांट्स मिट्टी पर ग्रो हो रहे हैं, जो प्लांट्स ज़मीन में ग्रो हो रहे हैं, ज़मीन के थ्रू ग्रो होते हैं, उन प्लांट्स को वाटर कहाँ से मिलता है? सॉइल के नीचे से, मतलब अंडरग्राउंड वाटर वो यूज़ करते हैं। कौन सा वाटर यूज़ करते हैं? Majorly underground water. So they absorb water in the form of liquid. कौन से स्टेट में ये वाटर अब्जॉर्ब करते हैं? लिक्विड स्टेट में। कहाँ से? सॉइल से। मतलब जो हमारे सॉइल पार्टिकल्स होते हैं, ये सॉइल पार्टिकल्स जो वाटर होता है, जो अंडरग्राउंड वाटर होता है, जो हवा में मॉइस्चर प्रेजेंट होती है, उस मॉइस्चर को ट्रैप करके, अंडरग्राउंड वाटर को अपने अंदर ट्रैप करके, होल्डिंग कैपेसिटी, सॉइल की जो होल्डिंग कैपेसिटी होती है, होल्डिंग कैपेसिटी मतलब क्या होता है? किसी भी चीज़ को पकड़ के रखने की क्षमता, किसी भी चीज़ को पकड़ के रखने की कैपेबिलिटी। सो जो सॉइल होती है, ऐसी सॉइल सिलेक्ट करते हैं हम जिसके पास वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, मतलब चिकनी मिट्टी ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करती है या फिर क्ले सॉइल जो होती है वो ज़्यादा वाटर एब्जॉर्ब करती है, तो हम वो ज़्यादा अमाउंट में यूज़ करते हैं प्लांट कल्टीवेशन के लिए। तो ऐसी सॉइल जिसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा हो, वो सॉइल वाटर प्रिजर्व करके रखती है और फिर वही वाटर रूट्स एब्जॉर्ब करते हैं। सो हाउएवर, मतलब यहाँ सेकंड पॉइंट आपको क्लियर हुआ कि टेरेस्ट्रियल प्लांट्स की अगर हम बात करें, मतलब जो प्लांट्स लैंड पर ग्रो होते हैं तो वो वाटर कहाँ से एब्जॉर्ब करते हैं? वो वाटर ग्राउंड से एब्जॉर्ब करते हैं, सॉइल में से। However epiphytic plants like orchid, epiphytic word का मतलब क्या है? ये वर्ड अंडरलाइन करो। एपीफाइटिक प्लांट्स मतलब क्या होते हैं? एक ऐसा प्लांट जो किसी दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो होता है, जैसे कि आपका मनी प्लांट जो होता है, मनी प्लांट किसी दूसरे प्लांट के ब्रांच पर भी ग्रो हो सकता है, या बहुत सारे पैरासाइटिक प्लांट्स जो होते हैं, पिचर प्लांट हो गया या कोई दूसरा पैरासाइटिक प्लांट हो गया, तो ये प्लांट्स दूसरे प्लांट के इर्द गिर्द गोल गोल घूमकर ग्रो होते हैं। सो ऐसे प्लांट्स जो किसी दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो होते हैं उनको हम बोलते हैं एपीफाइटिक। एपी मतलब क्या होता है? अबव। एपी मतलब क्या होता है? अबव, मतलब किसी दूसरे प्लांट के ऊपर। फाइटिक मतलब प्लांट और एपी मतलब अबव। तो किसी दूसरे प्लांट के ऊपर जो प्लांट ग्रो होता है, किसी दूसरे प्लांट के ऊपर जो प्लांट ग्रो होता है उसको हम बोलते हैं एपीफाइटिक प्लांट्स। अब ऐसा इमेजिन करो कि ये आपका कोई ट्री है और ये उसके ब्रांचेज हैं और इसके ऊपर कोई दूसरा प्लांट ग्रो हो रहा है। मैं इसको दूसरे मार्कर से ड्रॉ करती हूँ।
इसके ऊपर कोई दूसरा प्लांट ग्रो हो रहा है, तो अब इस प्लांट के पास ट्रू रूट्स नहीं है, मतलब इनके पास रूट्स नहीं है, इनकी जो भी रूट्स है वो इसी स्टेम के अंदर है, मतलब वो इसी ब्रांच से, मतलब समझो ये कोई दूसरा प्लांट यहाँ पर ग्रो हो रहा है तो इनकी जो रूट्स होंगी, जो एरियल रूट्स होंगी, वो रूट्स इसी ब्रांच से जुड़ी हुई होंगी। तो ये प्लांट अपना वाटर कहाँ से एब्जॉर्ब करेंगे? मॉइस्चर से। जो हवा में जो नमी प्रेजेंट होती है, हवा में जो मॉइस्चर प्रेजेंट होता है, उस मॉइस्चर से ये एपिफाइटिक प्लांट्स अपना वाटर एब्जॉर्ब करते हैं। तो मतलब जो प्लांट ग्राउंड पे ग्रो होते हैं, जो प्लांट ज़मीन पर ग्रो होते हैं, वो सॉइल में से वाटर एब्जॉर्ब करते हैं। और जो प्लांट किसी दूसरे प्लांट का सहारा लेकर ग्रो होते हैं, मतलब एपिफाइटिक प्लांट्स जो होते हैं, जैसे कि orchids, they absorb water vapours from air with the help of epiphytic roots. मतलब इनकी रूट्स भी एपिफाइटिक एरियल रूट्स होती है। इनकी रूट्स किस तरीके से आपको देखने को मिलेगी? इनकी रूट्स आपको कुछ ऐसे हवा में लटकती हुई रूट्स आपको देखने को मिल सकती है। 11th स्टैंडर्ड के मॉर्फोलॉजी चैप्टर में आपने ये डिटेल में पढ़ा है। ओके, सो जो एपिफाइटिक रूट्स होती हैं, वो एपिफाइटिक रूट्स क्या करती हैं, वो वाटर वेपर से अपना पूरा मॉइस्चर कंटेंट एब्जॉर्ब करती हैं, having special tissue called velamen tissue. और ऐसे रूट्स के पास एक स्पेशल टिश्यू होता है जिनको हम बोलते हैं वेलामेन टिश्यू। देखो नॉर्मल कंडीशन, अगर नेचुरल कंडीशन की मैं बात करूँ, नेचुरल प्लांट्स की अगर मैं बात करूँ, तो हमारे नेचुरल प्लांट्स जो लैंड पर ग्रो होते हैं, जो सॉइल पर ग्रो होते हैं, उनके पास ट्रू रूट्स होती है। तो रूट हेयर की मदद से और रूट की मदद से वो पानी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। लेकिन जो प्लांट किसी दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो हो रहा है, उसका ज़मीन से डायरेक्टली कोई कनेक्शन नहीं है, तो वो प्लांट की जो एपिफाइटिक रूट्स हैं, मतलब उस न्यू प्लांट की जो हवा में लटकती हुई रूट्स हैं, वो रूट्स के पास एक स्पेशल टाइप का एब्जॉर्बिंग स्पंज जैसा टिश्यू होता है। देखो आपका जो स्पंज होता है उसमें अगर आपने एक ड्रॉप वाटर डाला तो भी वो उस पूरे वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है और गीला हो जाता है। उसी तरीके से ये जो एपिफाइटिक रूट्स होती है, ये एपिफाइटिक रूट्स के पास एक स्पेशल टिश्यू होता है। कौन सा टिश्यू? वेलामिन टिश्यू। ये वेलामिन टिश्यू थोड़ा सा भी अगर मॉइस्चर मिला तो उस मॉइस्चर को समेट लेता है, उसको कलेक्ट कर लेता है। तो this is the speciality of epiphytic plants and epiphytic roots. क्या खासियत है इनकी कि ये टिश्यू क्या करते हैं, वेलामिन टिश्यू। ये टिश्यू अगर हमारे एयर में, हमारे सराउंडिंग में थोड़ा सा भी मॉइस्चर प्रेजेंट होगा तो ये उस मॉइस्चर को ट्रैप कर लेंगे और इस मदद से हमारे एपिफाइटिक प्लांट्स का वाटर जो न्यूट्रिशन है, उसका जो वाटर रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो जाएगा। So this was about the third point. अब नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है, फोर्थ पॉइंट, टिपिकल रूट के बारे में। जैसे कि मैं बोल रही थी नॉर्मल रूट्स, बड़े बड़े प्लांट्स की अपनी जो रूट्स होती है, अगर हम टिपिकल रूट के स्ट्रक्चर के बारे में बात करें, let me just erase this. हाँ, तो अगर हम टिपिकल रूट के स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो 11th स्टैंडर्ड में आपने पढ़ा था Typical root is divided into four regions. एक टिपिकल रूट में फोर रीजन्स होते हैं। देखो डायग्राम देखो, आपको ऊपर डायग्राम दिखाई दे रहा होगा कौन से कौन से चार अलग अलग रीजन्स होते हैं टिपिकल रूट के। आपको पूरा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, रूट का पूरा स्ट्रक्चर यहाँ पर लेबल करके दिखाई दे रहा है। मैंने यहाँ पर क्या क्या लिखा है, typical root is divided into four different regions. पहले आता है मेरिस्टेमेटिक रीजन। मेरिस्टेमेटिक रीजन मतलब क्या होता है, जहां पर आपके रूट का सेल डिवीजन होगा, जहां पर क्या होगा, आपके रूट का सेल डिवीजन होगा। मतलब यहाँ पर आपके रूट्स खुद को बहुत ज्यादा स्पीड से मल्टीप्लाई करेंगे, खुद के रूट सेल्स क्या करेंगे, खुद को बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई करेंगे। और ये मेरिस्टेमेटिक रीजन कहाँ प्रेजेंट होता है, रूट कैप के जस्ट अबव। मतलब रूट का जो सबसे पहला पार्ट होता है, सबसे नीचे वाला part, that is the meristematic region. फिर उसके जस्ट ऊपर आता है इलोंगेशन रीजन। आप जोन बोलो या रीजन बोलो, दोनों का मतलब एक ही है। तो सेकंड पार्ट कौन सा आता है, जोन ऑफ इलोंगेशन। मतलब मेरिस्टेमेटिक रीजन में सेल डिवीजन हुआ और वही सेल डिवाइड होके खुद को मतलब अपना कैपेसिटी, अपना नंबर बढ़ा रहे हैं। वो सेल्स क्या कर रहे हैं, अपने आप को एक से दो, दो से चार, चार से आठ। मेरिस्टेमेटिक रीजन में सेल्स छोटे छोटे हैं और यही सेल्स और स्पीड से ज़्यादा मल्टीप्लाई होंगे सेल ऑफ इलोंगेशन में। मेरिस्टेमेटिक रीजन में भी सेल डिवाइड हो रहे हैं, सेल ऑफ इलोंगेशन में भी सेल डिवाइड हो रहे हैं, बस थोड़ा सा स्पीड का फर्क पड़ता है। मेरिस्टेमेटिक रीजन में थोड़ा सा स्लो सेल डिवीजन होता है, सेल सेल ये जोन ऑफ इलोंगेशन में, मतलब जो इलोंगेशन रीजन है वहां पर सेल्स ज्यादा स्पीड से डिवाइड होते हैं और ज्यादा हमारी रूट की हाइट को बड़ा करते हैं। ओके, फिर उसके ऊपर रीजन आता है रीजन ऑफ अब्जॉर्प्शन या root hair. Region of root hair, region of root hair में क्या होगा, ये हेयर्स जो हैं, ये जो रूट के ऊपर से जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर है, ये वाटर एब्जॉर्ब करने की मदद, वाटर एब्जॉर्ब करने के लिए मदद करेंगे। और इसीलिए मैंने क्या लिखा है यहाँ पर, रीजन ऑफ एब्जॉर्प्शन। क्या लिखा है मैंने यहाँ पर, रीजन ऑफ एब्जॉर्प्शन। और लास्ट रीजन है जोन ऑफ मैचुरेशन या मैचुरेशन रीजन। मैचुरेशन रीजन में क्या होगा, आपका रूट जो है, आपके जो रूट सेल्स है वो मैच्योर हो जाएंगे और वो कन्वर्ट होने लग जाएंगे स्टेम में। मतलब मैचुरेशन रीजन में रूट का ग्रोथ स्टॉप हो जाएगा और वहां से स्टेम की ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो ये चार रीजन्स के बारे में आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में बहुत डिटेल में पढ़ा था, इसलिए आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में सिर्फ इनका नाम दिया गया है। टेक्स्ट बुक में नाम भी नहीं दिया है, पर मैंने यहाँ पर लिख दिया। आपको डायग्राम समझ में आया। सबसे पहले रूट कैप होता है जो हमारी रूट को प्रोटेक्ट करता है। ये जो रूट कैप होता है ये एक स्पेशल शुगर से बनता है, दैट इज सुबेरिन। ये शुगर क्या करती है, इस कैप को टफ बना देती है ताकि ये रूट अपने आप को एकदम अंदर अंदर तक घुसा सके। ये जो रूट है ये अपने आप को ज़मीन के जितने अंदर तक पहुंचाएगी उतना ज़्यादा उसको पानी और मिनरल मिलेगा। समझ में आ रही है बात? तो रूट कैप हमारी रूट को प्रोटेक्ट करता है। फिर रूट कैप के ऊपर प्रेजेंट होता है रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक रीजन, जहां पर सेल्स अलाइव रहते हैं। ये अलाइव सेल्स खुद को डिवाइड करेंगे तो वो हो जाएगा रीजन ऑफ इलोंगेशन। फिर रीजन ऑफ इलोंगेशन के ऊपर आता है रूट हेयर का रीजन। रूट हेयर के रीजन में मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होता है और फिर उसके ऊपर आता है रीजन ऑफ मैचुरेशन, जहां पर आपके रूट के सेल्स की एज मैच्योर हो जाती है और वो स्टेम में कन्वर्ट होने लग जाते हैं।
ऑल राइट, स्टेम में कन्वर्ट होने लग जाते हैं, मतलब वहां पर अब रूट सेल्स का धीरे धीरे करके ग्रोथ स्टॉप हो जाता है। और आपका जो प्लूम्यूल रहता है, मतलब जब आप कोई भी बीज गड़ाते हो तो उसमें से एक रेडिकल निकलता है, एक प्लूम्यूल निकलता है। तो रेडिकल वाला पार्ट मैचुरेशन रीजन पे आके स्टॉप हो जाता है और फिर ऊपर से प्लूम्यूल की ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। ओके, ऑल राइट, सो अब देखो रीजन ऑफ, हमको रीजन ऑफ एब्जॉर्प्शन से मतलब है। किससे मतलब है हमको? अब्जॉर्प्शन रीजन से मतलब है, क्योंकि हमारा टॉपिक ही वही है water absorbing organ, मतलब हमको रूट के बारे में, रूट हेयर के बारे में बात करना है। So in zone of absorption epidermal cells called epiblema cells, जो हमारा रीजन ऑफ एब्जॉर्प्शन है, मतलब हमारा ये जो रूट का रीजन है, हमने अभी जो रूट का स्ट्रक्चर देखा, जहाँ से रूट के हेयर निकल रहे हैं इस रीजन में, हमको सिर्फ इस रीजन से मतलब है, जहाँ से रूट के हेयर निकल रहे हैं हमको सिर्फ उस रीजन से मतलब है। तो ये जो इनर वॉल है ना, जहाँ से ये हेयर निकल रहे हैं, इसका स्ट्रक्चर यहाँ पर जूम करके बताया है। देखो कौन सा स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर जूम करके बताया जा रहा है, ये आपका रूट का स्ट्रक्चर है, यहाँ से ये हेयर निकल रहे हैं, तो यही स्ट्रक्चर को आपको यहाँ पर जूम करके दिखाया जा रहा है। देखो ये रूट का स्ट्रक्चर है और यहाँ से ये रूट हेयर, एक ही रूट हेयर निकलता हुआ मैंने दिखाया है, बट ये इस तरीके से दिखाई देता है। Okay, so region of absorption या zone of absorption, epidermal cells, epidermal cells मतलब रूट के बाहर के सेल्स, एपिडर्मल, एपी मतलब आउटर या अबव, एपी मतलब क्या होता है अबव, और डर्मल मतलब क्या होता है लेयर। तो जो रूट का बाहर का लेयर है उसके ऊपर से जो सेल्स निकल रहे हैं उनको हम बोलते हैं रूट हेयर, और उस लेयर को या उन सेल्स को हम बोल सकते हैं एपिब्लेमा सेल्स। एपिडर्मल सेल्स का दूसरा नाम क्या है? Epiblema cells. They form unicellular hair like extension. ये जो बाहर के, ये जो रूट का बाहर का लेयर है, मतलब ये जो रूट का एक्सटर्नल लेयर है, देखो ये इंटरनल लेयर है, ये एक्सटर्नल। अगर मैं यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाऊं तो ये रूट का एक्सटर्नल लेयर हो गया और ये वाला रूट का इंटरनल लेयर हो गया। ओके, यहाँ पर भी ऐसा, हाँ, ऐसा कुछ इमेजिन करो। तो आपका ये जो रूट हेयर है वो रूट हेयर कहाँ से निकलेगा? वो रूट हेयर एपिडर्मल लेयर से निकलेगा। कहाँ से निकलेगा? एपिडर्मल, मतलब ये बाहर के लेयर से आपका रूट हेयर का एक्सटेंशन दिखाई देगा। समझ में आ रही है आपको बात? ये बाहर के सेल से रूट हेयर का एक्सटेंशन हमको दिखाई दे रहा है, तो इन सेल्स को हम बोलेंगे एपिब्लेमा सेल्स। क्या बोलेंगे इनको हम? एपिब्लेमा सेल्स। और यहाँ से यूनिसेल्युलर एक्सटेंशन मतलब एक सिंगल हेयर, आपको इस हेयर के ऊपर कभी ब्रांच नहीं दिखाई देगी। These are single unicellular extension which are known as root hair. इनको हम क्या बोलते हैं? Root hair. और ऐसे बहुत सारे रूट हेयर आपको देखने को मिलेंगे, जो एपिडर्मल लेयर है वहां से आपको बहुत सारे रूट हेयर देखने को मिलेंगे।
एक चीज याद रखो, बेसिक इंग्लिश ग्रामर का ये पॉइंट है, हेयर जो होता है, अगर एक बाल रहेगा तो भी उसको हेयर बोलते हैं और एक से ज़्यादा अगर हेयर लाइक स्ट्रक्चर है तो भी उसको हेयर ही बोलेंगे। हेयर का प्लूरल हेयर्स नहीं होता है। एक वचन में भी हेयर को हेयर बोलेंगे और अनेक वचन में भी हेयर को हेयर ही बोलेंगे। हेयर का हेयर्स नहीं होता है, एस नहीं लगाते हैं, प्लीज ये चीज नोट करके रखो। सो हेयर का plural form is also hair and singular form is also hair. तो आपका जो रूट का आउटर लेयर है, जो आउटर लेयर है उसको हम बोलते हैं एपिडर्मल लेयर, या वहां पर प्रेजेंट है एपिडर्मल सेल्स। उन सेल्स को एक्सटेंड कर दो या वो सेल्स थोड़े से लंबे होके आपका रूट हेयर का स्ट्रक्चर बनाते हैं। इतना पार्ट समझ में आया है इंट्रोडक्शन का? पक्का? आगे बढ़ें। ऑल राइट, तो absorbing organ का इंट्रोडक्शन देखने के बाद अब हम बात करते हैं रूट हेयर के स्ट्रक्चर के बारे में, मतलब एक सिंगल रूट हेयर का स्ट्रक्चर कैसे दिखाई देता है। सो, देखो यहाँ पर मैंने डायग्राम ड्रॉ किया गया, ड्रॉ किया है स्ट्रक्चर ऑफ रूट हेयर का। तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये आपका एपिडर्मल सेल्स है, मतलब ये जो मैंने लिखा है ना रूट के epithelial cells, root epithelial cells, these are nothing but your epidermal cells. In epidermal cells के बाहर की जो लेयर है, जो एक्सटर्नल लेयर है, उस एक्सटर्नल लेयर से आपका हेयर लाइक स्ट्रक्चर एक्सटेंड हो रहा है। मतलब ऐसा आपका रूट है और इस रूट में से जो हेयर निकल रहा है ये इसी हेयर का स्ट्रक्चर है। ओके, सो ये देखो रूट हेयर के स्ट्रक्चर में हमको क्या क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होते हैं क्योंकि रूट को एनर्जी लगेगी सर्वाइव करने के लिए और वाटर एब्जॉर्ब करने के लिए। रूट हेयर का जो आउटर लेयर है ये वहां पर इट इज डबल लेयर्ड। ये जो आउटर लेयर है वो कैसा है, डबल लेयर्ड है। अंदर का लेयर सेल मेम्ब्रेन और बाहर का लेयर सेल वॉल। फिर यहाँ पर एम्प्टी स्पेस में साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है। ये न्यूक्लियस है हमारे रूट हेयर का, हर एक रूट हेयर का इंडिविजुअल न्यूक्लियस होता है। रूट में से जितने हेयर निकलेंगे उनका उतना इंडिविजुअल न्यूक्लियस होगा। So this is the nucleus of the root hair and this is the vacuole जहां पर रूट मिनरल्स और वाटर को स्टोर करके रखेगा। Okay, so this is the vacuole and this is the structure of the root hair. तो इसी रूट हेयर स्ट्रक्चर का हम थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं, आपके टेक्स्ट बुक में से ही लिखा है मैंने शॉर्ट करके। क्या बताया जा रहा है हमको यहाँ पर, root hair is cytoplasmic extension of epiblema cells. मतलब हमारा जो ये रूट का स्ट्रक्चर था, इस रूट के एपिडर्मल सेल को ही अगर मैंने थोड़ा सा खींच लिया, मतलब ये मेरा स्किन है, इस स्किन को अगर मैं थोड़ा खींचूं और अगर ये इलास्टिक होती तो ये ऊपर आ जाती। ये स्किन कैसे हो जाती, ये ऊपर स्ट्रेच होके ऊपर आ जाती, तो इसका मतलब वो हेयर लाइक स्ट्रक्चर बन जाती। तो आपका रूट हेयर भी कुछ ऐसा ही है, ऐसा ही इमेजिन करो that your root hair is the cytoplasmic extension. मतलब ये जो आपके एपिडर्मल सेल्स हैं, एपिडर्मल सेल्स एक्सटेंड हो रहे हैं बाहर, और सिर्फ सेल एक्सटेंड नहीं हो रहा है, सेल के साथ साथ हमारे एपिडर्मल लेयर का साइटोप्लाज्म भी बाहर की तरफ खींचा चला आ रहा है। So it is cytoplasmic extension of epiblema cell.
ईच रूट हेयर, हर एक रूट हेयर की लेंथ कितनी होती है? It is about 1 to 10 M M long. 1 से लेकर 10 एम एम मतलब मैक्सिमम 1 सेंटीमीटर की हाइट होती है। हर एक रूट की minimum 1 millimetre and maximum 10 millimetre, इसके अप्रॉक्सीमेट में हमारे रूट हेयर की लेंथ होती है। It is a tube like structure. कैसा दिखाई दे रहा है ये? ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। It is colourless in nature. अगर आप रूट को धो दोगे अच्छों से, अच्छे से तो वो कलरलेस दिखने लगेगा। रूट हमारी मिट्टी में होती है, इसीलिए जब आप झाड़ को उखाड़ते हो तो वो ब्राउन ब्राउन कलर की दिखती है, क्योंकि सॉइल का कलर ब्राउन होता है, लेकिन ओरिजिनली रूट का कलर कलरलेस होता है। Okay, so it is colourless unbranched. इसके ऊपर से तुमको कोई दूसरी ब्रांच देखने को नहीं मिलेगी, एक रूट सिंगल ही होती है। Okay, it is unbranched, short lived. ये वर्ड अंडरलाइन करो। शॉर्ट लिव्ड के लिए आपको यहाँ पर एक बायोलॉजिकल बॉटैनिकल टर्म क्या बताया गया है? एफेमरल। एफेमरल मतलब क्या होता है? जिसकी उम्र कम होती है, मतलब जो सिर्फ थोड़े समय के लिए ही जिंदा रहता है, तो उसको हम बोलते हैं शॉर्ट लिव्ड या ephemeral. Okay, and it is very delicate. और ये रूट हेयर कैसे होते हैं? ये बहुत डेलिकेट होते हैं। आप हल्का सा भी इनको अगर तोड़ने की कोशिश करोगे तो वो तुरंत टूट जाएंगे। They are very fragile, very delicate. So this is the first point of root hair. Second point में हमको क्या बताया गया? It has a large central vacuole. हमारे रूट हेयर में सेंटर में एक लार्ज स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है which is surrounded by thin, thin film of cytoplasm. ये वैक्यूल किससे सराउंडेड है? देखो यहाँ पर जो लिक्विड है, ये जो खाली जगह है, ये खाली जगह में क्या प्रेजेंट है? साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है। Cytoplasm is nothing but liquid like structure. So it is surrounded by a thin film. Film मतलब thin layer of cytoplasm, thin substance of cytoplasm, plasma membrane and thin cell wall. देखो हमारे वैक्यूल के आजू बाजू में साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म के बाहर सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन है और इस सेल मेम्ब्रेन के बाहर सेल वॉल है। मतलब सीक्वेंस के हिसाब से लेबलिंग बताई गई है। विच इज टू लेयर्ड. हमारा जो सेल ये हमारा जो सेल वॉल है, ये सेल वॉल दो लेयर्स से बना है। सेल वॉल किससे बना है? सेल वॉल दो लेयर्स से बना है, मतलब ये सेल वॉल के आगे दो लेयर्स हैं। ओके, दो कौन से कौन से लेयर हैं? Outer cell wall is made up of pectin and inner layer is made up of cellulose. मतलब ये जो बाहर का सेल वॉल है, ये सेल वॉल भी डबल लेयर्ड है, मतलब इस तरीके से। एक तो ऑलरेडी सेल मेम्ब्रेन है, ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रही हूँ। ये आपका रूट हेयर है, रूट हेयर के अंदर वैक्यूल है, वैक्यूल के बाहर साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म के बाहर सेल मेम्ब्रेन है। यहाँ तक समझ में आया? सेल मेम्ब्रेन के बाहर जो सेल वॉल है वो सेल वॉल दो लेयर्स से बना है। तो उस सेल वॉल की जो आउटर लेयर होगी वो आउटर लेयर पेक्टिन शुगर से बनी है, जो कि एक पॉलीसैकेराइड है, मतलब बहुत सारे शुगर्स मिलके ये पेक्टिन लेयर बनाते हैं। और उस सेल वॉल की जो इनर लेयर होगी, सेल वॉल की outer layer is made up of pectin and cell wall की इनर लेयर जो सेल मेम्ब्रेन से अटैच होगी that is made up of cellulose. Inner layer is made up of cellulose and outer layer is made up of pectin. दोनों में फर्क क्या है? ये होमो हेट्रोपॉलीसैकेराइड है और ये होमोपॉलीसैकेराइड है। मतलब सेल्यूलोज में सिर्फ ग्लूकोज के चेन्स होते हैं और पेक्टिन में अलग अलग शुगर मिलके एक साथ चेन बनाता है। ओके, All right, so this was about the external structure of the root hair. Now cell wall is freely permeable but plasma membrane is selectively permeable. देखो यहाँ पर क्या बोला गया है, वापस सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन के बीच का एक डिफरेंस पॉइंट दिया गया है। ये आपको पूछ सकते हैं कि हमारा जो रूट हेयर है उसका सेल वॉल का क्या फंक्शन है और सेल मेम्ब्रेन का क्या फंक्शन है। तो सेल वॉल फ्रीली परमिएबल है। फ्रीली परमिएबल है मतलब बाहर से हमारी ये जो रूट प्रेजेंट होती है ये ग्राउंड के नीचे प्रेजेंट होती है, तो ये जो सेल वॉल है बाहर की, ये सेल वॉल सारी चीज़ें एब्जॉर्ब कर लेगा। मतलब ग्राउंड में जो भी मिनरल्स, जो भी वाटर पार्टिकल है, सेल वॉल सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेगा। सेल वॉल ने सब कुछ एब्जॉर्ब कर लिया तो वो सारा पार्टिकल यहाँ पे जमा हो गया। मतलब समझो अगर इसको मैं थोड़ा सा मोटा स्ट्रक्चर बनाऊँ, समझो ये आपका सेल मेम्ब्रेन है, ओके, ये आपका क्या है, सेल मेम्ब्रेन है। और अगर सेल वॉल को मैं ऐसा बना दूं और ये सेल वॉल आपकी डबल लेयर्ड है, ऐसे डबल लेयर्ड सेल वॉल अगर मैं बना दूं तो ये सेल वॉल क्या करेगी, ये सेल वॉल सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेगी, सब कुछ एब्जॉर्ब करके यहाँ पर जमा कर देगी। लेकिन इसमें से सब कुछ अंदर नहीं आएगा क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसी है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन सिलेक्टिवली परमिएबल है। फ्रीली परमिएबल होना मतलब सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेना, और सिलेक्टिवली परमिएबल होना मतलब सिर्फ सिलेक्टिव चीज़ों को ही एब्जॉर्ब करना। समझ में आई आपको बात? जैसे समझो आप किसी कंपटीशन के लिए जाते हो, जो ऑडिशन राउंड होता है वहाँ पे सब लोग ऑडिशन देते हैं, लेकिन सिलेक्ट सिर्फ गिने चुने लोग ही होते हैं। तो उसी तरीके से सेल वॉल अपने अंदर सब कुछ ले लेती है, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, सब कुछ जो जो उसको मिलता है ग्राउंड के नीचे वो सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेती है। लेकिन सेल मेम्ब्रेन डिसाइड करता है कि रूट के अंदर एक्चुअल साइटोप्लाज्म में क्या जाएगा, कौन सा मिनरल जाएगा, कौन सा पार्टिकल जाएगा। तो everything depends upon plasma membrane and that is why it is known as selectively permeable. Selectively permeable means select करके ही ये चीज़ों को एब्जॉर्ब करेंगे। यहाँ तक आपको समझ में आया है पक्का? ओके, अब आपका जो थर्ड और लास्ट पॉइंट है आज के सेशन का, जो लास्ट टॉपिक है, that is water available to roots for absorption. क्या बताया जा रहा है हमको कि कौन सा वाटर रूट के लिए अवेलेबल होता है एब्जॉर्प्शन करने के लिए। अब आप सोचोगे वाटर तो वाटर होता है, रूट तो सब वाटर एब्जॉर्ब कर सकती है। नहीं, wrong it is, it is a misconception. Root हर तरीके का वाटर एब्जॉर्ब नहीं कर सकती है। रूट सिर्फ एक ही टाइप का वाटर एब्जॉर्ब करती है, दैट इज होल्डिंग वाटर। मतलब जो कैपिलरी वाटर होता है, सॉइल अपने अंदर जो वाटर बंद करके रखता है, रूट सिर्फ वही वाटर अब्जॉर्ब करती है, बाकी कोई भी वाटर रूट एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है। तो अब आप सोच रहे होगे मैम वाटर के भी टाइप्स होते हैं। यस, वाटर के भी टाइप्स होते हैं। Let us have a look at it. तो देखो हमको स्टार्टिंग में क्या बताया है, plants absorb water from the rhizosphere. Plants कहाँ से वाटर अब्जॉर्ब करते हैं? राइजोस्फीयर से। राइजोस्फीयर मतलब क्या होता है? रूट के आजू बाजू का जो एरिया होता है। समझो आपका ये रूट है, तो रूट के ये जो सराउंडिंग वाला रीजन होगा, ये आजू बाजू का जो रीजन होगा, इसको हम बोलते हैं राइजोस्फीयर। क्या बोलते हैं इस रीजन को हम? राइजोस्फीयर। तो प्लांट कहाँ से वाटर एब्जॉर्ब करता है? राइजोस्फीयर से। Plants absorb water from the rhizosphere. Rhizosphere का मीनिंग दिया है देखो ब्रैकेट में। Rhizosphere is the micro environment surrounding the root. मतलब रूट के आजू बाजू का जो इलाका है नजदीक नजदीक का, उस एरिया को हम राइजोस्फीयर बोलते हैं। राइजो मतलब रूट और स्पीयर मतलब इर्द गिर्द का इलाका, okay, surrounding region. So plants absorb water from the rhizosphere. Water present in the soil occurs as gravitational water, hygroscopic water, combined water and capillary water. पूरा पानी मिट्टी में जाता है, बारिश का पानी आया या किसी नाले से जो भी पानी आता है वो मिट्टी में जाता है। मिट्टी मिट्टी में जाने के बाद ये पानी अलग अलग टाइप का हो जाता है। देखो पूरा पानी सॉइल में जाता है तो वो एक रहता है, लेकिन सॉइल में जाने के बाद वो अलग अलग टाइप्स बन जाते हैं। कैसे? देखो फर्स्ट टाइप कौन सा है? सॉइल के अंदर जो वाटर प्रेजेंट होता है उसमें का फर्स्ट टाइप कौन सा है? Gravitational water. ग्रेविटेशनल वाटर मतलब क्या? Water percolates deep due to the gravity. Percolate होना मतलब अब्जॉर्ब होना, ट्रैवल करना। परकोलेट होना मतलब ट्रैवल करके अब्जॉर्ब होना। ओके, जैसे कि समझो आपकी बॉडी में सुई घुसा रहे हैं तो क्या बोलेंगे? The needle is percolating through the skin. Percolate करना मतलब एंटर करना, एब्जॉर्ब करना। Okay, so water percolates deep due to gravity. Gravity की वजह से पानी नीचे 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 जा रहा है, एकदम डीप लेवल तक जाएगा सॉइल के। So water travels deep due to gravity in the soil and that water is called as gravitational water. ऐसे वाटर को हम क्या बोलते हैं? ग्रेविटेशनल। मतलब जो भी पानी जमीन पर आया, जो भी पानी मिट्टी पे आया, उसमें का आधे से ज्यादा पानी एकदम नीचे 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 चला गया। अब हमारे प्लांट की रूट्स इतनी लंबी तो नहीं होती है ना कि वो 10 किलोमीटर नीचे तक जाके पानी लेके आए। रूट्स तो ऊपर ऊपर ही रह जाती है, तो पानी ऊपर बचेगा ही नहीं, तो हमारी रूट क्या एब्जॉर्ब करेगी? मतलब जो भी पानी आया वो पानी एकदम नीचे नीचे चला गया, एकदम लोअर लेवल तक चला गया, तो उसको हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल वाटर। मतलब अपर सरफेस पे वाटर बचा ही नहीं, पूरा वाटर नीचे चला गया। Okay, this is not available to plants for absorption. तो ये वाटर रूट के लिए अवेलेबल नहीं होता है क्योंकि पानी ऊपर बचा ही नहीं, पूरा पानी तो नीचे चला गया, तो रूट क्या अब्जॉर्ब करेगी? So this water is not available for absorption. Fine soil particles absorb, sorry adsorb और इम्बाइब। एड्सॉर्ब करना मतलब क्या होता है? इमेजिन uh, करो कि आपकी लकड़ी है, घर की लकड़ी है या घर का दरवाज़ा है, उसके ऊपर बारिश के टाइम पे वाटर वाटर मॉलिक्यूल जैसे चिपक जाते हैं, मतलब एड्सॉर्ब हो जाते हैं।
अंदर एब्जॉर्ब नहीं होता है लेकिन बाहर की तरफ वो सेटल हो जाते हैं, तो उसको हम बोलते हैं एड्सॉर्प्शन। क्या बोलते हैं उसको हम? एड्सॉर्प्शन। जो टाइम आने पे इवेपोरेट भी हो जाता है। मतलब इमेजिन करो आपने एक पत्ता लिया है, उस पत्ते के ऊपर आपने एक ड्रॉप पानी रखा, अब पूरा पत्ता वो पानी एब्जॉर्ब नहीं करेगा, वो क्या करेगा? एड्सॉर्ब करेगा। एड्सॉर्ब करना मतलब पानी ऊपर ही ठहर जाता है, अंदर नहीं जाता है। तो जो छोटे छोटे सॉइल पार्टिकल्स होते हैं, मतलब ऐसा इमेजिन करो कि ये आपके सॉइल पार्टिकल्स हैं, ये आपके सॉइल पार्टिकल्स हैं, इन सॉइल पार्टिकल्स के ऊपर कुछ वाटर मॉलिक्यूल एड्सॉर्ब हो जाएगा। वाटर मॉलिक्यूल, ये जो ब्लू कलर का है ये क्या है? ये वाटर मॉलिक्यूल है। So fine solid, uh, soil particles imbibe और adsorb water and hold it. This is called hygroscopic water. तो जो सॉलिड पार्टिकल्स, जो मिट्टी के पार्टिकल्स होते हैं, जो सॉइल पार्टिकल्स होते हैं, सॉइल पार्टिकल्स के ऊपर जो वाटर मॉलिक्यूल चिपक जाता है वो वो, वो वाटर मॉलिक्यूल हाइग्रोस्कोपिक बन जाता है। हाइग्रोस्कोपिक मतलब क्या होता है? जो वाटर सॉइल से चिपका हुआ है। हाइग्रोस्कोपिक वाटर मतलब क्या होता है? जो वाटर मॉलिक्यूल सॉइल के तरफ अट्रैक्टेड है उस वाटर मॉलिक्यूल को हम हाइग्रोस्कोपिक बोलते हैं। और ये water molecule soil absorb, root absorb नहीं कर सकती है। Hygroscopic water is not absorbed by root, क्योंकि सॉइल पार्टिकल्स उसको अपनी तरफ अट्रैक्टेड करके रखते हैं और ये सॉइल पार्टिकल्स काफी नीचे प्रेजेंट होते हैं। बेसिक फंडा क्या है? जो वाटर मॉलिक्यूल सॉइल के अंदर जाने के बाद भी रूट के नजदीक रहेगा। देखो तुमको सिंपल सा कॉन्सेप्ट बताती हूँ, ये तुम्हारी रूट है। Let me just clear the board, थोड़ा सा यहाँ का रीजन क्लियर करती हूँ। हाँ देखो ये आपकी रूट है और इस रूट के आसपास में जो वाटर अवेलेबल रहेगा सिर्फ रूट वही एब्जॉर्ब कर पाएगी। जो पानी नीचे चला गया ये बन गया ग्रेविटेशनल वाटर, पानी जो नीचे चला गया वो बन गया ग्रेविटेशनल वाटर। जो वाटर सॉलिड पार्टिकल्स के ऊपर एब्जॉर्ब हो गया है ये बन गया हाइग्रोस्कोपिक वाटर। क्या बन गया ये? हाइग्रोस्कोपिक वाटर, क्योंकि सॉइल पार्टिकल्स के ऊपर ये अब्जॉर्ब हो गया है और वो सॉइल पार्टिकल्स नीचे हैं, नजदीक नहीं है। ओके, नेक्स्ट पार्ट क्या है? Water present in the form of hydrated oxides of silicon, aluminium etcetera is called combined water. अब हमको एक चीज पता है कि हमारे सॉइल में बहुत सारे केमिकल एलिमेंट्स प्रेजेंट है, मिनरल्स प्रेजेंट है, तो हमारे वाटर मॉलिक्यूल जो केमिकल एलिमेंट्स के साथ मिलके ऑक्साइड बना लेंगे, मतलब कुछ केमिकल कंपाउंड बना लेंगे, तो वो केमिकल कंपाउंड भी, वो जो केमिकल कंपाउंड होगा वो भी हमारे रूट एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे, क्योंकि रूट को प्योर वाटर चाहिए। अगर हमारा रूट केमिकल वाटर एब्जॉर्ब करेगा तो प्लांट की प्रोडक्टिविटी में फर्क पड़ेगा। तो जो वाटर मॉलिक्यूल केमिकल एलिमेंट्स के साथ मिलके ऑक्साइड्स बना लेते हैं, सिलिकेट्स या कैल्शियम ऑक्साइड्स, तो वो वाटर भी रूट के लिए अवेलेबल नहीं होता है, क्योंकि वो वाटर मॉलिक्यूल तो ऑलरेडी केमिकल के साथ मिलके कंबाइंड वाटर बन गया। क्या बन गया वो? C C, C W, combined water बन गया। So that is also not available for plants for absorption. Some amount of water is held in the pores present between the neighbouring soil particles due to capillarity. लेकिन कुछ कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स है जो यहाँ पर रेड कलर के मार्कर से बताती हूँ। कुछ कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स है जो यहाँ पर रह जाते हैं, क्योंकि पानी जब ये जा रहा था, जब ये वाटर मॉलिक्यूल जा रहा था, यहाँ पर आपकी लैंड है, यहाँ पर आपकी सॉइल है, नहीं यहाँ पर नहीं, यहाँ पर आपकी लैंड है, ओके। तो जब पानी अंदर आ रहा था तो वो इसी डायरेक्शन में आ रहा था। अभी मेजर आधे से ज़्यादा पानी नीचे चला गया और ग्रेविटेशन वाटर बन गया। थोड़ा और दूर जाने के बाद हाइग्रोस्कोपिक वाटर बन गया, केमिकल मॉलिक्यूल्स के साथ मिक्स होके वो कंबाइंड वाटर बन गया। लेकिन जो बचा कुचा वाटर मॉलिक्यूल है, ये बचा कुचा वाटर मॉलिक्यूल है जो नज़दीक नज़दीक में हमारी सॉइल पार्टिकल्स ने पकड़ के रखा, उसको हम बोलते हैं कैपिलरी वाटर। क्या बोलते हैं उसको हम? कैपिलरी वाटर। मतलब जो वाटर हमारे रूट हेयर अपने पास पकड़ के रख लेते हैं या हमारे रूट हेयर के आजू बाजू के जो सॉइल पार्टिकल्स होते हैं, वो सॉइल पार्टिकल्स जब उस वाटर को अपने पास पकड़ के रख लेते हैं, जकड़ के रख लेते हैं, उस वाटर को हम बोलते हैं capillary water. And this capillary water is available for roots for absorption. देखो लास्ट पॉइंट क्या बोला गया है, some amount of water is held in pores present between the neighbouring soil particles. मतलब आजू बाजू में, हमारे रूट के आजू बाजू में जो नेबरिंग सॉइल पार्टिकल्स थे, उन सॉइल पार्टिकल के पोर्स में कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स रुक जाते हैं। And that property is known as capillarity. उस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं capillarity property. This is called capillary water. इस वाटर को हम क्या बोलेंगे? कैपिलरी वाटर बोलेंगे। That is available for absorption. और ये वाटर अवेलेबल होता है एब्जॉर्प्शन के लिए। तो चार तरीके के वाटर हमने देखे। जो पानी एकदम नीचे चले जाता है that is called gravitational water. जो पानी छोटे छोटे सॉइल पार्टिकल्स के साथ मिलके चिपक के अलग हो जाता है that is called hygroscopic water. जो वाटर केमिकल मॉलिक्यूल्स के साथ बाइंड हो जाता है that is called combined water. और जो वाटर मॉलिक्यूल रूट के इर्द गिर्द बचा हुआ रहता है that is called capillary water. And only capillary water is available for absorption for roots. तो इस तरीके से हमारे रूट को बेचारा जो थोड़ा बहुत पानी है और उस पानी के थ्रू जो थोड़े बहुत मिनरल्स हैं वो हमारे रूट को अब्जॉर्प्शन के लिए अवेलेबल होते हैं। और उसमें से भी हमारा ये जो आजू बाजू का रीजन है, इसमें से भी रूट का जो सेल वॉल है, जो हमारी सेल वॉल है वो सब कुछ एब्जॉर्ब करेगी because cell wall is freely permeable. लेकिन उसमें से भी सिर्फ गिनी चुनी चीज़ें रूट के एक्चुअली अंदर तक जाएंगी, क्योंकि बीच में क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या करती है, सिलेक्टिव परमिएबिलिटी दिखाती है। तो इस वजह से अगर हम ऐसा सोचते हैं कि अरे रूट्स की तो मजा है, उनको तो पानी वानी सब फ्री में मिलता है, हमने पानी डाल दिया रूट्स को मिल गया, ऐसा नहीं होता है। रूट्स को भी काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ता है वाटर अवेलेबल, वाटर अवेलेबिलिटी के लिए और अपने न्यूट्रिशन फुलफिलमेंट के लिए। So it is not easy for anybody. Earth पे हर एक टाइप के लिविंग ऑर्गेनिज्म का सर्वाइवल डिफिकल्ट है। So start respecting trees and start watering them if you bring a plant in your house. Okay, Because you know the importance of plant. They give oxygen and they give freshness. Okay, they are responsible for good environment surrounding you. All right, so this was about this chapter. ये सेशन आज यहीं पर ख़त्म करते हैं। आपका सिक्स्थ चैप्टर भी इसी तरीके से ख़त्म हो चुका है। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है, अच्छा लगा है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे ज़रूर मेंशन कीजिए। लाइक बटन पे क्लिक करना मत भूलना। अभी भी हमारे 48% व्यूवर्स ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। Help your friends, help your buddies. So please share this channel as much as possible, share this video as much as possible and make sure कि आप हमारे चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि अब हम बहुत जल्द एक नया चैप्टर लाने वाले हैं। तो पढ़ते रहो और चैनल के साथ बने रहो। Thank you, see you soon, keep supporting.